Hello guys, welcome back to my channel. तो गाइस आज हम कंपेयर करने वाले हैं H P fifteen S F Q two five three five T U laptop को Dell Inspiron five five zero nine laptop से। तो इस वीडियो को एंड तक ज़रूर देखें जिससे कि आपके सारे डाउट्स क्लियर हो जाएंगे। And guys please don't forget to subscribe my channel and support me. तो फटाफट से वीडियो को शुरू करते हैं। तो सबसे पहले जैसे कि आप सब जानते हैं दोनों ही लैपटॉप्स में आपको इंटेल के लेटेस्ट इलेवन जनरेशन वाले प्रोसेसर्स मिलते हैं, टाइगर लेक प्रोसेसर्स मिलते हैं। तो जो पर्टिकुलरली एचपी वाला मॉडल है उसमें सिर्फ आपको i five eleven three five G seven processor मिलता है, लेकिन Inspiron five five zero nine में आप जानते होंगे आपको तीन ऑप्शन मिलते हैं, I three, I five और आई सेवन का भी। तो इस वीडियो में हम पर्टिकुलरली सिर्फ आई फाइव वाले मॉडल को कंपेयर करने वाले हैं दोनों ही ब्रांड्स के बीच, और जिनमें आपको सिर्फ इंटीग्रेटेड ग्राफिक्स मिलती है। तो यहाँ पे आपको i five eleven three five G seven processor मिलता है जो कि क्वाड कोर प्रोसेसर है। यहाँ पे आपको एट थ्रेड्स मिलती है, एट एम बी की कैश मेमोरी है और जो बूस्ट हो सकता है up to four point two gigahertz. तो प्रोसेसिंग स्पीड दोनों ही लैपटॉप्स में आपको एक्जैक्टली सेम ही मिलने वाली है। ग्राफिक्स के मामले में आपको दोनों लैपटॉप्स में इंटीग्रेटेड इंटेल का इंटेल Iris XE ग्राफिक्स मिलता है जो कि काफ़ी सही ग्राफिक्स है अगर मैं कंपेयर करूँ पुराने जनरेशन वाले इंटीग्रेटेड ग्राफिक्स है जो कि है इंटेल का UHD graphics. तो ग्राफिकल परफॉर्मेंस और बाकी सारे परफॉर्मेंस के मामले में दोनों ही लैपटॉप्स में आपको एक्जैक्टली सेम परफॉर्मेंस मिलने वाला है। बिल्ड क्वालिटी की बात करते हैं दोस्तों, तो एचपी का जो लैपटॉप है उसमें आपको कंप्लीटली प्लास्टिक बिल्ड मिलता है जिसका वेट है 1.75 केजी और जो कि 17.9 mm की थिकनेस के साथ आता है। वहीं दूसरी तरफ Inspiron 5509 में आपको एल्यूमिनियम लिड मिलता है with a weight of 1.75 KG and thickness 17.9 mm। तो बिल्ड क्वालिटी भी इंस्पिरॉन की थोड़ी अच्छी है अगर मैं कंपेयर करूँ एचपी से। आगे बढ़ते हैं डिस्प्ले की तरफ, तो एचपी में आपको 15.6 inch full HD IPS display दिया गया है जो कि एंटी ग्लेयर वाला डिस्प्ले है। इसमें आपको ब्राइटनेस के मामले में 250 निट्स और कलर गैमेट के मामले में 45% N T S C colour accuracy मिलती है। बाकी दूसरी तरफ Inspiron 5509 में आपको 15.6 इंच का वाइड व्यूइंग एंगल वाला डिस्प्ले मिलता है जो कि एंटी ग्लेयर डिस्प्ले है जिसका रेजोल्यूशन है फुल एचडी और ब्राइटनेस की बात करें तो यहाँ पे आपको 300 निट्स की ब्राइटनेस और 72% एस आर जी बी वाला कलर गैमेट मिलता है। बढ़ते हैं आगे कीबोर्ड की तरफ, तो दोनों ही लैपटॉप्स में आपको full size backlit keyboard provide किया गया है और फिंगरप्रिंट के मामले में दोनों ही लैपटॉप्स में आपको फिंगरप्रिंट नहीं मिलती है, लेकिन Inspiron 5509 में आपको ऑप्शन दिया जाता है अगर आपको फिंगरप्रिंट लगवाना है तो nine hundred and eighteen rupees extra pay करके आप जब इस लैपटॉप को ऑर्डर करेंगे तब आप इसमें फिंगरप्रिंट का ऑप्शन भी ऐड कर सकते हैं। तो ये एक चीज़ मुझे काफ़ी अच्छी लगी है, जिनको फिंगरप्रिंट की ज़रूरत है वो डेफिनेटली Inspiron 5509 के साथ जा सकते हैं। रैम के मामले में बात करते हैं, एचपी में आपको D D R four eight G B की रैम मिलती है, लेकिन यहाँ पे डुअल चैनल रैम है यानी कि आपको दो स्टिक्स मिलती है फोर जी बी वाली। इस रैम की स्पीड है टू ट्रिपल सिक्स मेगाहर्ट्ज़ की, इसे आप अपग्रेड कर सकते हैं अप टू सिक्सटीन जी बी। और दूसरी तरफ डेल में आपको D D R four three thousand two hundred megahertz वाली रैम मिलती है, लेकिन ये सिंगल चैनल रैम है यानी कि आपको यहाँ पे सिर्फ एट जी बी की एक स्टिक मिलती है रैम के लिए। अपग्रेडेबिलिटी के मामले में आपको यहाँ पे एक एम्प्टी स्लॉट मिलता है और इस लैपटॉप में आप अपने रैम को थर्टी टू जी बी तक एक्सपेंड कर पाएंगे। तो जो प्री इंस्टॉल्ड रैम मिलती है उसके मामले में परफॉर्मेंस की अगर मैं बात करूँ तो थोड़ा सा बेटर रहेगा एचपी का लैपटॉप, क्योंकि यहाँ पे आपको डुअल चैनल रैम मिलती है।
बढ़ते हैं आगे स्टोरेज की तरफ, तो दोनों ही लैपटॉप्स में आपको प्री इंस्टॉल्ड फाइव ट्वेल्व जी की M dot two P C I E N V M E S S D provide की गई है। तो काफ़ी सही रीड राइट स्पीड आपको मिल जाएगी, तो कोई भी दिक्कत नहीं है। लेकिन स्टोरेज अपग्रेडेबिलिटी के मामले में एच पी में आपको कोई भी एक्स्ट्रा स्लॉट नहीं मिलता है। अगर आपको अपग्रेड करना है तो पहले फाइव ट्वेल्व जी बी की एस एस डी को निकालना पड़ेगा, उसके बाद यहाँ पे आप वन टी बी या फिर टू टी बी की एस एस डी को इंस्टॉल कर सकते हैं। दूसरी तरफ Inspiron 5509 में आपको एक एक्स्ट्रा एम्प्टी स्लॉट दिया जाता है एस एस डी के लिए, जहाँ पे आप वन टी बी की एस एस डी इंस्टॉल कर सकते हैं और फाइव ट्वेल्व जी बी की जो एस एस डी है उसे भी आप रिप्लेस करके वन टी बी की एस एस डी इंस्टॉल कर सकते हैं। कनेक्टिविटी की तरफ चलते हैं दोस्तों, तो यहाँ पे दोनों ही लैपटॉप्स में आपको वाईफाई फाइव और ब्लूटूथ वर्जन फाइव दिया गया है, तो कनेक्टिविटी दोनों ही लैपटॉप्स में सही रहने वाली है। पोर्ट्स की तरफ चलते हैं तो कोई भी ज़्यादा डिफरेंस नहीं है, दोनों लैपटॉप्स में आपको एक्जैक्टली सेम और सेम नंबर ऑफ पोर्ट्स दिए गए हैं। बस थोड़ा सा यहाँ पे जनरेशन का फर्क है और एक छोटा सा डिफरेंस है जो कि है यहाँ पे इनके S D card slot reader में। एच पी में आपको full size S D card reader का स्लॉट दिया गया है, दूसरी तरफ इंस्पिरॉन में आपको micro S D card reader का स्लॉट मिलता है। और एक और छोटा सा डिफरेंस इनके टाइप सी वाले पोर्ट में है। एच पी के लैपटॉप को आप टाइप सी पोर्ट से चार्ज नहीं कर पाएंगे, लेकिन Inspiron 5509 को आप टाइप सी वाले पोर्ट से अपने लैपटॉप को चार्ज कर पाएंगे, जिसका डेडिकेटेड वीडियो भी मैंने मेरे चैनल पर डाला है, तो उसकी लिंक मैं आपको डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, तो जाके चेकआउट जरूर करें। One of the most important factor जो एक लैपटॉप के लिए होता है वो है एक लैपटॉप की बैटरी कैपेसिटी। एचपी में आपको three cell forty one watt hour की बैटरी मिलती है और यहाँ पे आपको सिक्सटी फाइव वैट्स का फास्ट चार्जर मिलता है। वही दूसरी तरफ डेल में आपको four cell fifty three watt hour की बैटरी मिलती है और यहाँ पे भी आपको सिक्सटी फाइव वैट्स का फास्ट चार्जर दिया गया है। तो बैटरी बैकअप के मामले में एचपी से आपको around four to five hours on average usage मिल जाएगा। वही दूसरी तरफ डेल में आपको मिनिमम फाइव आवर्स का बैटरी बैकअप मिल जाएगा, फाइव टू सिक्स आवर्स का बैटरी बैकअप आपको डेल से मिल सकता है। और सॉफ्टवेयर की बात करें तो एचपी में आपको Windows ten, Microsoft Office student version twenty nineteen life time validity के साथ और एलेक्सा का भी सपोर्ट मिलता है। दूसरी तरफ डेल में आपको Windows ten, Microsoft Office student version twenty nineteen life time validity के साथ और फिफ्टीन मंथ्स का मैक एफी एंटीवायरस का सब्सक्रिप्शन भी मिलता है। तो गाइज यही सारे डिफरेंसेस थे इन दोनों ही लैपटॉप्स के बीच। आई होप कि आपके सारे डाउट्स क्लियर हो गए होंगे। तो फाइनली दोस्तों बात अटक जाती है यहाँ पे इनके प्राइसिंग को लेके। तो मैंने दोनों लैपटॉप्स की प्राइसिंग चेक की है सारे ही प्लेटफॉर्म पे। तो guys Dell Inspiron 5509 laptop सिर्फ डेल के ऑफिशियल वेबसाइट पे ही अवेलेबल है, जिसकी प्राइस है sixty one thousand rupees currently. और यहाँ पे आपको काफ़ी अच्छे खासे ऑफर्स मिल जाते हैं। अगर आप यहाँ पे नेट बैंकिंग या फिर यूपीआई के थ्रू पेमेंट करते हैं तो टू थाउजेंड रुपीज़ का इंस्टेंट डिस्काउंट, उसी के साथ आपको यहाँ पे टू थाउजेंड रुपीज़ का डिजिटल कैश कार्ड भी मिलता है। तो प्राइस ड्रॉप होकर आ जाती है अराउंड फिफ्टी सेवन थाउजेंड के आसपास। तो फाइनली गाइस प्राइसिंग के मामले में आपको सिर्फ यहाँ पे एक से दो हज़ार का ही डिफरेंस मिलता है दोनों ही लैपटॉप्स के बीच। तो मेरा ओपिनियन अगर मैं दूँ तो एक दो हज़ार रुपये वर्थ है, आप Dell Inspiron 5509 को ही परचेस कर लीजिए, क्योंकि यहाँ पे आपको थोड़ा सा ब्राइटर डिस्प्ले मिलता है, बैटरी कैपेसिटी भी Dell Inspiron 5509 की अच्छी है, पोर्ट्स के मामले में भी आपको काफ़ी सही जनरेशन वाले पोर्ट्स मिल जाते हैं, तो, तो ट्रांसफर स्पीड्स भी आपको काफ़ी अच्छी मिल जाएगी। और डेल में अगर आप चाहे तो फिंगरप्रिंट का ऑप्शन भी ऐड करवा सकते हैं, तो वो भी एक काफ़ी अच्छा फीचर है। एंड फाइनली गाइस स्टोरेज और रैम के मामले में भी Dell Inspiron 5509 में आपको काफ़ी सारे अच्छे ऑप्शंस मिल जाते हैं अपग्रेडेबिलिटी के मामले में भी। तो एट द एंड एक दो हज़ार रुपये अगर एक्स्ट्रा भी हो रहा है Dell Inspiron 5509 के लिए फिर भी मैं Inspiron 5509 ही आपको सजेस्ट करूंगा over HP FQ2535TU। So guys finally मैं आपको एक और बात बताना चाहूँगा, HP वाला जो LAPTOP है उसकी प्राइस वेरी होती रहती है अलग अलग ऑनलाइन प्लेटफॉर्म्स पे, तो थोड़ा सा आप रिसर्च कर लेना जहाँ पे इसकी प्राइस कम हो। अगर आपको यहाँ पे दोनों ही लैपटॉप्स के बीच में अराउंड फोर टू फाइव थाउजेंड का प्राइस डिफरेंस देखने को मिल रहा है तो मैं बोलूँगा आप HP वाला LAPTOP ले सकते हैं, बहुत ही सही वैल्यू आपको प्रोवाइड कर देगा। नहीं तो अगर आपका बजट टाइट है और आपको अच्छा परफॉर्मेंस चाहिए तो मेरे हिसाब से आपको HP वाला LAPTOP ही कंसिडर करना चाहिए ओवर Inspiron 5509। अगर आपका बजट इशू नहीं है तो मैं बोलूँगा आप Inspiron 5509 ही लेना। तो ये था मेरा ओपिनियन और ओवरऑल डिफरेंसेस इन दोनों ही लैपटॉप्स के बीच। उम्मीद है आपको ये वीडियो पसंद आया होगा। अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा है तो guys please do subscribe my channel and support my channel. तो that's all for the video, मिलते हैं अगले वीडियो में। Till then bye bye.